अनु जी, आपकी फिल्म आ रही है Hamare Baarah. क्या अनु जी ऐसा क्यों होता है, एक फिल्म कोई बनाता है फिल्म मेकर बड़ी मेहनत से, कंट्रोवर्सी उसको घेर लेती है, क्या कंट्रोवर्सी है?
आ, मुझे प, पता नहीं कि कितनी फिल्मों को कंट्रोवर्सी ने घेरा है, क्योंकि आप जानते हैं मैं with due respect to everyone ना मैं फिल्म देखता हूँ ना टीवी देखता हूँ, लेकिन फिर भी फिर भी ये फिल्म विवादों के घेरे में आ गई है नाम की वजह से। और लेकिन फिल्म किसी ने देखी नहीं है और हमारे कलाकारों को मौत की धमकियां मिल रही हैं, गालियां मिल रही हैं, निंदाएं मिल रही हैं। फिल्म देखी है नहीं, जजमेंट दे रहे हैं।
क्या लोग हैं, मतलब क्या कोई सब्जेक्ट आपको लगता है कोई कंट्रोवर्शियल फिल्म है, हमारे सेंसर बोर्ड से भी पास हुई होगी ये?
बिल्कुल सेंसर बोर्ड से पास हुई है, तो सेंसर बोर्ड एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसने पास की है। जो आपके देश के प्रजातंत्र ने, आपकी गवर्नमेंट ने जो नियम कायदे बनाए हैं, उन्हीं नियम कायदों को, उन्हीं गाइडलाइंस को सेंसर बोर्ड फॉलो करती है। तो उसके बाद इस तरह का विरोध, प्रजातंत्र में विरोध है, लेकिन प्रजातंत्र में मौत की धमकियां,
उनको क्या कहना है?
भैया फिल्म देखिए, उसके बाद अपनी राय कायम कीजिएगा। बगैर फिल्म देखे हुए किताब के जिल्द से उसका जो मौजू मत आप खुद खुद आका बनने की कोशिश मत करिए। बराए मेहरबानी आप फिल्म को देखिए, उसके बाद अपना अपनी राय कायम कीजिएगा, उसके बाद अपना फैसला सुनाइएगा जो आपको देना है। ये फिल्म मदरहुड की बात करती है, ये फिल्म पॉपुलेशन की बात करती है, औरत किन जज्बात से गुजरती है और उसको किन मुसीबतों का सामना करना पड़ता है एक फैमिली के अंदर, उसकी कहानी है। बल्कि आप ताज्जुब करेंगे, इस फिल्म में आप बड़ी मेहरबानी है कि आप अपने चैनल के माध्यम से मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं। अगर देखा जाए तो फिल्म का आप मुझे जो मान लीजिए शायद विलन भी मैं ही हूं, क्योंकि मैं एक ऐसे उस्ताद मंजूर अली खान संजरी का किरदार निभा रहा हूं जो अपने दीनों ईमान के ऊपर बुरी तरह से अटका हुआ है, वो उसके खिलाफ नहीं जाना चाहता है, जो उस जो लिखा हुआ है बदलना नहीं चाहता है। ये फिल्म के माध्यम से प्रोड्यूसर डायरेक्टर एक बदलाव की मांग करते हैं और वक्त के साथ साथ बदलाव आना चाहिए। हमारे सूफी खान जो हमारे क्रिएटिव राइटर हैं, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि फोटो जो है वो फॉरबिडन है, लेकिन फिर भी जब लोगों को ज़ियारत करने के लिए, उम्रा करने के लिए, हज करने के लिए जाना पड़ता तो पासपोर्ट पे फ़ोटो लगानी पड़ती है ना। वक्त के साथ हम सबको बदलना चाहिए। वक्त के साथ बहबूदी के लिए, इंसानियत की भलाई के लिए, इंसानियों के शादमानी के लिए, भलाई के लिए हम सबको बदलना है, बदलना चाहिए। इसकी बात करती है वो। और दूसरी बात, पॉपुलेशन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है हमारे हमारे मुल्क में। चाइना ने इस पॉपुलेशन को अपना असेट बना लिया है, लेकिन अभी हम हिंदुस्तान, भारत इस पॉपुलेशन को जिस दिन एसेट बना लेंगे, अभी पॉपुलेशन लाइबिलिटी है, जिस दिन एसेट बना लेंगे बिल्कुल अलग बात है। तो हमें किसी ना किसी तरह इस पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है और पूरी ईमानदारी के साथ कंट्रोल करना है। और हर शख्स जो आपका चैनल के ज़रिए मुझे देख रहा है, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ, अपील करता हूँ कि हम सब अपने समाज के लिए, अपने मुल्क के लिए ज़िम्मेदार हैं। हमको।